हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने ही channel true smile in gardening में। फ्रेंड्स, मैं हूँ ममता शर्मा, आपकी गार्डनर दोस्त। मैं आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आती रहती हूँ। सो जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें, ताकि जब भी नया वीडियो लेकर आऊँ सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। चलो स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। आज का वीडियो हमारा पर्पल हार्ट प्लांट पर है। पर्पल हार्ट प्लांट बहुत ही खूबसूरत सा प्लांट होता है, बहुत ही सुंदर इसका कलर होता है। इसकी लीव्स चौड़ी चौड़ी बैगनी रंग की होती है। यह एक सकुलेंट फैमिली का प्लांट है, बहुत ही इजी टू ग्रो है और बहुत ही आसानी से ये लग जाता है। पर्पल हार्ट प्लांट इसका नाम इसलिए पड़ा है क्योंकि इसकी लीव्स है वो पर्पल कलर में होती है। बहुत ही इजी टू ग्रो है। आप कहीं से भी नर्सरी से एक छोटा सा प्लांट अगर ले आएँगे, उससे आप ढेर सारे प्लांट इसके तैयार कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही आसानी से बिना केयर के ये प्लांट चलने वाला है। एक बार अपने गार्डन में अगर इस प्लांट को लगा लेते हैं तो यह प्लांट कहीं भी जाने वाला नहीं है, अपने आप ग्रोथ करके ढेर सारे प्लांट बनाता रहेगा, क्योंकि इसकी रूट्स के पास से मल्टीपल ब्रांच निकलती रहती है और ढेर सारे प्लांट बन जाते हैं। नर्सरी में भी कोई बहुत महँगा ये प्लांट नहीं मिलता है, बहुत ही कम रेट में, कम से कम 20 या 30 रुपए में ये प्लांट आपको आसानी से मिल जाएगा। और देखिए मुश्किल से 4 से 5 दिन में इसमें ग्रोथ भी स्टार्ट हो जाएगी। पर्पल हार्ट का प्लांट इतना इजी टू ग्रो है, आप देख ही सकते हैं। मैंने एक पानी की बॉटल में इस प्लांट को रखा है, जबकि अभी इसमें रूट्स नहीं बनी है, लेकिन फिर भी कितनी अच्छी इसमें ग्रोथ हो गई है। पर्पल हार्ट का प्लांट इतना इजी टू ग्रो है कि 4 से 5 दिन में ही आप इसमें ग्रोथ देख सकते हैं। ये देखिए, मैंने ये प्लांट जबकि मैंने पानी में लगाया है और इसमें ये ग्रोथ देखिए, आपको अलग सी नज़र आएगी। इसमें ग्रोथ स्टार्ट हो गई है और इसकी लेंथ भी बढ़ गई है, न्यू लीव्स भी इसमें आ रही है। तो अगर हम जब पानी में इसमें इतनी अच्छी इसकी ग्रोथ देख सकते हैं, पानी में ये लगा रखा है बॉटल में, तब इसमें इतनी अच्छी ग्रोथ हो रही है, तो आप समझ सकते हैं इसको मिट्टी में लगाएँगे तो कितनी अच्छी इसकी ग्रोथ हो जाएगी। ये मैं कहीं से कटिंग लेकर आई थी और इसको मैंने ये सैंड में लगा दिया है, क्योंकि छोटी सी कटिंग है, मैंने कहा इसमें रूट्स जल्दी से बन जाए और तब मैं इसको मिट्टी के पॉट में शिफ्ट कर दूंगी। ये मेरे पास पर्पल हार्ट की कटिंग है जो कि मुझे कहीं से मिल गई थी। आपको भी अगर इस तरह से कटिंग कहीं से मिल जाती है तो ज़रूर से लेकर इस प्लांट को लगा सकते हैं, क्योंकि यह प्लांट इतना इजी टू ग्रो है कि कोई भी छोटी से छोटी कटिंग से भी आसानी से ग्रो हो जाता है। तो आपको अगर कोई कटिंग मिल जाती है इस तरह से तो आप कटिंग से इस प्लांट को तैयार कर सकते हैं, और अगर कटिंग नहीं मिलती है तो नर्सरी से बिल्कुल फ्री के भाव में एक तरह से ये प्लांट मिल जाता है, क्योंकि इसकी कॉस्ट बहुत ही कम होती है, तो आप उसको लाकर लगा सकते हैं।
आप अगर इस प्लांट की कटिंग लगा रहे हैं तो इस तरह से एलोवेरा जेल लगाकर इसकी कटिंग में और फिर आप इस प्लांट को लगा दीजिए। बहुत ही जल्दी इस प्लांट में ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि किसी भी कटिंग में एलोवेरा लगाने से उस कटिंग में रूटिंग बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाती है, जिससे प्लांट जल्दी से ग्रोथ करने लगता है। इसी वजह से मैंने इसकी कटिंग में भी एलोवेरा जेल लगा दिया है, ताकि ये कटिंग भी बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाए। और ये देखिए, सात दिन के बाद का अपडेट है। ये सैंड में मैंने लगाई हुई थी कटिंग। ये देखिए, इसमें ग्रोथ देखिए आप। अभी तो ये केवल सैंड में लगी हुई है, तब इसमें इतनी अच्छी ग्रोथ हो रही है। अगर इसको मिट्टी में लगा दिया जाए और या कोई खाद डाल दी जाए, तब आप समझ ही सकते हैं इसमें कितनी अच्छी ग्रोथ होने लगेगी। इसी के साथ मैंने ये वॉन्डरिंग जू का भी कटिंग लगा दी है और ये देखिए, ये भी इसमें चलने लगी है। दोनों ही कटिंग मेरी बहुत अच्छे से चल रही है। आप देख ही सकते हैं लीव्स बिल्कुल हेल्दी है और कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं है और इसमें ग्रोथ भी कितनी अच्छी हो रही है। आप देखिए इसकी लीव्स देखिए, बिल्कुल अच्छे से हेल्दी है। अगर इसकी कटिंग ख़राब होने लगती तो ये इसकी लीव्स पहले ही साइन देने लगती है और लीव्स ख़राब हो जाती। दूसरी कटिंग इसकी मैंने ये देखिए इसमें पानी में लगाई है, जबकि वैसे सैकुलेंट फैमिली का प्लांट है। इसे पानी की बहुत कम रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन फिर भी आप जिस तरह से मनी प्लांट को पानी में लगाएँ, बहुत जल्दी से वो ग्रोथ करने लगता है और उसमें रूट्स बन जाती है। इसी तरह इस प्लांट में अभी रूट्स तो नहीं बनी है, लेकिन इसकी ग्रोथ देख सकते हैं कितनी अच्छी इसकी ग्रोथ हो गई है और प्लांट अपनी ग्रोथ करके न्यू न्यू लीव्स निकाल रहा है। तो फ्रेंड्स, पर्पल हार्ट का प्लांट इतना इजी टू ग्रो प्लांट है। आप कहीं से नर्सरी से या फिर नियर बाय कहीं से भी लाकर इस प्लांट की छोटी सी कटिंग हो या कोई प्लांट हो लाकर लगा देते हैं तो बहुत जल्दी ग्रोथ करके मल्टीपल प्लांट्स में कन्वर्ट हो जाता है और ढेर सारे छोटे छोटे प्लांट्स बनाने लगता है। वैसे तो ये प्लांट सीधा सीधा बढ़ता रहता है, लेकिन अगर इसको बुशी बनाना है, ये देखिए मैंने ये प्लांट जबकि पानी में लगाया हुआ है, फिर भी इसमें नई नई ब्रांचेस निकलने लगी हैं। बहुत ही खूबसूरत तो ये प्लांट है ही, बहुत ही आसानी से चलने वाला भी प्लांट है। आपको एक बार लगाने के बाद कोई भी केयर करने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास समय नहीं है तो एक बार लगा कर छोड़ दीजिए। इसी से ये प्लांट बहुत ही आसानी से ग्रोथ कर जाता है। ये देखिए मैंने छोटे से पॉट में लगाया है और इसमें भी इसकी ग्रोथ कितनी अच्छी है। इस प्लांट को देखिए मैंने ये वॉन्डरिंग जू के साथ लगाया है, इसकी भी कटिंग मैंने छोटी सी इसी सैंड में लगा दी थी, ये भी बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रही है और ये मेरा पर्पल हार्ट के प्लांट की कटिंग भी बहुत अच्छे से चलने लगी है।
अब बात कर लेते हैं इसको कैसे लगाना चाहिए, कब लगाना चाहिए और कैसे रिक्वायरमेंट की ज़रूरत होती है। तो फ्रेंड्स, यह प्लांट सकुलेंट फैमिली से बिलोंग करता है तो इसकी मिट्टी ऐसी बनानी चाहिए जिसमें आप दो हिस्से गार्डन सॉइल ले सकते हैं, एक हिस्सा कोई भी कंपोस्ट और एक हिस्सा इसमें रेत मिलाकर इसकी बेलड्रेन मिट्टी तैयार कर लीजिए और उसमें ये प्लांट आप लगाएँगे तो बहुत ही आसानी से ये चलता है और बहुत ही अच्छी ग्रोथ करता है। इस प्लांट को पानी की रिक्वायरमेंट बहुत कम होती है तो जब इसकी मिट्टी थोड़ी सी ड्राई हो जाए तभी इस प्लांट को पानी दें, अदरवाइज़ ज़्यादा ओवर वाटरिंग ना करें, नहीं तो आपका ये प्लांट बहुत जल्दी गलने लग जाएगा और ये ख़राब हो जाएगा। इस प्लांट को ज़्यादा फर्टिलाइज़ करने की ज़रूरत नहीं होती है। जब इस प्लांट को आप लगा रहे हो तभी इसकी मिट्टी में थोड़ा सा फर्टिलाइज़र ऐड कर लीजिए, क्योंकि इस प्लांट की ग्रोथ तो वैसे ही इतनी अच्छी होती है, बिना फर्टिलाइज़र के ही बहुत अच्छे से ये ग्रोथ भी करता है, मल्टीपल प्लांट्स भी बनाता है और मल्टीपल ब्रांचेस निकालता है, तो वैसे भी ये बहुत अच्छी ग्रोथ करता है। कम फर्टिलाइज़र में भी बहुत अच्छे से ये चलता रहता है। पर्पल हार्ट का प्लांट सन लविंग प्लांट है, लेकिन इसको फुल सनलाइट में मत रखिए, क्योंकि अगर फुल सनलाइट में रख देंगे तो इसकी लीव्स बहुत जल्दी बर्न होकर ख़राब हो जाती है। इस प्लांट को दो से तीन घंटे की ही सनलाइट अगर मिल जाए तो उसी से ये प्लांट बहुत अच्छी ग्रोथ कर जाता है। पर्पल हार्ट प्लांट को सेमीशेड एरिया में रखिए, बहुत अच्छे से ये ग्रोथ भी करेगा और चलता रहेगा। तो फ्रेंड्स, आपको ये मेरी जानकारी कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।